और सबसे पहले आपको आसान भाषा में समझाते हैं पूरी कहानी, हुआ क्या है कल से। दस पॉइंट में आपको समझाते हैं। पहली बात बहुत आसान भाषा में समझिए। पहली बात यह है कि आरबीआई वापस लेगा दो हज़ार रुपए के नोट, तो ये सर्कुलेशन से बाहर होंगे, ये नोटबंदी नहीं है, ये आपको समझना है। ये नोट बैन नहीं है, दो हज़ार का नोट कोई इलीगल टेंडर नहीं हुआ है। तो पहली बात, आरबीआई वापस लेगा दो हज़ार रुपए के नोट। दूसरी बात, आपको नोट बदलवाने हैं। कब से कब तक बदलवाने हैं? तेईस मई से तीस सितंबर तक की तारीख है। आप अपने नजदीकी बैंक में जाइए, चाहे आपका उस बैंक में खाता हो या ना हो, आप जाएँ, आराम से अपने नोट बदली करवा लें और तब तक आप इन मार्केट से नोट खरीद फरोख्त आसानी से कर सकते हैं, लेन देन आराम से कर सकते हैं। तीस सितंबर के बाद भी जो ये नोट हैं वो लीगल टेंडर बने रहेंगे, लेकिन जब आप बैंक में जाएँ तो यह सुनिश्चित करें कि एक बार में दस नोट ही बदले जाएँगे, यानी कि टोटल वैल्यू हो गई बीस हजार रुपए की। एक बार में दस नोट यानी कि बीस हजार रुपए ही बदले जा सकेंगे। ये आम लोगों के लिए बात है। तीस सितंबर के बाद भी हम बार बार कह रहे हैं कि ये लीगल टेंडर बने रहेंगे, लेकिन तीस सितंबर के बाद इन्हें आरबीआई ले जाकर बदलवाना पड़ेगा। तो तीस सितंबर के बाद अगर आपको लग रहा है कि बच गए किन्हीं कारणों बैंकों में आप नहीं इसको एक्सचेंज करवा पाए, तो फिर आरबीआई जाइए, आरबीआई आपसे ये पैसे वापस ले लेगा। हां, ये मुमकिन है कि वो आपसे कारण पूछे कि आपने बैंक में अब तक जमा क्यों नहीं कराए। पांचवा बड़ा इशू, पांचवा बड़ा जो मुद्दा है वो ये है कि क्या ये इलीगल टेंडर हो गया है? तो जवाब है नहीं, दो हज़ार के नोट वैध हैं, पूरी तरह से लीगल टेंडर बने रहेंगे। तो जो नोटबंदी इसे कहा जा रहा है वो गलत है, दरअसल ये नोट बदली ज्यादा है। छठा जो पॉइंट है वो नोट लीगल टेंडर बने रहेंगे, लेकिन सर्कुलेशन से बाहर हो गए हैं, यानी कि अब ये चलन में नहीं रहेंगे। और आपको याद होगा सरकार धीरे धीरे इन्हें अपनी तरह से भी सर्कुलेशन से बाहर करने की कोशिशें कर चुकी थी। सातवां पॉइंट, मतलब जो है इस पूरी कवायद का वो ये है कि आरबीआई अब दो हज़ार के नए नोट नहीं छापेगा। वैसे तो दो हज़ार अठारह के अंत से ही नए नोटों की छपाई दो हज़ार की बंद हो चुकी थी, लेकिन ऑफिशियली अब यह अनाउंस कर दिया गया है कि अब नए नोट नहीं छापे जाएँगे। और आठवां पॉइंट यह है कि तत्काल प्रभाव से कल जैसे ही ये बात सामने आई आरबीआई की तरफ से, सारे बैंक्स ने दो हज़ार के नोट देने बंद कर दिए। तो बैंक की तरफ से भी अब नोट जारी नहीं होंगे। बैंक इनको स्वीकार जरूर करेंगे, बदला अदला बदली जरूर करेंगे, लेकिन अब न जारी होंगे न छपेंगे।
क्यों ये कर रही है सरकार? ये क्लीन नोट पॉलिसी के तहत सरकार का फैसला है। सरकार चाहती है साफ सुथरी अर्थव्यवस्था हो, उसमें क्लीन नोट पॉलिसी के तहत सरकार का ये फैसला। और इस फैसले के पीछे की एक बहुत बड़ी वजह दसवें पॉइंट के रूप में आपकी स्क्रीन पर, लगभग 90% नोटों की समय सीमा पूरी हो चुकी थी। मोटा मोटा यह माना जाता है पांच सात साल में नोटों की जो समय सीमा है, जो लाइफ है, वो खत्म हो जाती है। अब नए नोट 2018 के आखिर से नहीं छपे हैं, तो समझ लीजिए उस समय जो लेटेस्ट छपा होगा वो 2018 के आखिर में छपा होगा और तब से उसे भी पांच साल हो गए होंगे, तो उसकी भी जो लाइफ है वो खत्म हो गई होगी। इसलिए इसीलिए कहा जा रहा है कि बहुत ज्यादा ये वैसे भी चलन में नहीं थे, आम लोगों के पास बहुत कम इसका इस्तेमाल हो रहा था, इसलिए कोई पैनिक की आवश्यकता नहीं और किसी भी तरह के किस पैनिक की कोई गुंजाइश बचती भी नहीं है।